इस ठिठुराती सर्दी में मुझे जाना था बाहर और स्वेटर और कंबल डालने के लिए बैग की ज़रूरत थी तो बना डाली ये पाँच मिनट में अपने शर्ट से बैग। तो आप इसी सिर्फ दो ही सिलाई से और दो कट से इस बैग को पाँच मिनट में तैयार कर सकते हैं। तो आप भी अपने पुराने शर्ट का रीयूज कर सकते हैं सिर्फ पाँच मिनट में। हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें Sancheti Fashion Designer और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई वीडियोस देखने के लिए। आज मैं आपको बताऊंगी शर्ट से बैग बनाने का तरीका। एकदम सिंपल तरीके से पाँच मिनट में ही घर पे तैयार हो जाएगी। इसमें आपको ना लाइनिंग की ज़रूरत होगी, ना आपको फोम की, ना जिप की, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी। बहुत ही फटाफट में और फैंटास्टिक सी बनेगी। इसकी लंबाई है ये ट्वेंटी टू इंच लिए मैंने। तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी टू जो आपके शर्ट की लंबाई हो ना, उस हिसाब से आप इसकी लंबाई रख लें। तो इसकी लंबाई टोटल मैंने यहाँ पे ट्वेंटी टू इंच रखी है और जो एक्स्ट्रा ऊपर का पार्ट है उसको हम निकाल देंगे। तो इस तरह से आपको कट कर लेना है। जब भी आप शर्ट की बनाए ना तो ये फटाफट में बैग बनेगा। इसमें आप अपनी वेस्ट क्लोथेज को रख सकते हो, बेड शीट रख सकते हो, गर्म कपड़े रख सकते हो और एकदम मजबूत बनती है। इसमें आपको कोई दिक्कत भी नहीं आएगी, कोई खर्चा भी नहीं लगेगा और सिंपल तौर से घर की जो पुरानी शर्ट होती है उनका यूज भी हो जाता है। तो यहाँ पे जो शर्ट था ना, आप देख सकते हो कितना बढ़िया से इसको मैंने ऊपर के पार्ट्स को कट कर दिया है। और अब हम मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई बता देती हूँ। तो ये ट्वेंटी टू स्क्वायर ट्वेंटी का है। आगे जो इसकी प्रोसेस है बिल्कुल सिंपल है। तो इस तरह से आपको उल्टा करके इसको बिल्कुल बराबर कर लेना है। ध्यान रखना है बटन जो है ना वो सेंटर में ही रहे, तो इस चीज़ का हमें बिल्कुल से ध्यान रखना है। बटन को मैंने सेंटर पे कर लिया है और अब इसकी साइड से थोड़ी सी पतली यानी लगभग आधा इंच के जितना फैब्रिक हम निकाल देते हैं ताकि इसकी सिलाई भी ओपन हो जाएगी। और ये थोड़ी सी हमें छोटी चीज़ जैसे ट्वेंटी टू स्क्वायर एटीन का फैब्रिक होता है तो अच्छे से ये बन जाता है। तो इस तरह से हमें इसको कट कर देना है। तो साइड की सिलाई को भी मैंने काट के निकाल दिया है। अब हमें इसके कॉर्नर्स पे फोर बाई फोर का एक डिब्बा बना लेना है। तो ये फोर फोल्ड में फोल्ड है अभी और यहाँ पे मैंने फोर इंच का एक पॉइंट लगाना है और इस तरफ में भी फोर इंच का पॉइंट लगा दूंगी। तो फोर स्क्वायर फोर के दोनों साइड्स में इस तरह के आपको डब्बे बना लेने हैं। यहाँ पे थोड़ा सा कट लगा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो कट है ना, ये बाजू वाला, ये जो कटिंग में निकल जाएगा तो इसमें भी कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। तो इस तरह से यहाँ से और यहाँ से आपको मेजर कर लेना है, बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। उसके बाद में आप जो पॉइंट लगाए हैं उस पर कट लगा दीजिए। तो ये मैंने फोर स्क्वायर फोर का यहाँ पे कट लगा दिया है। अब मैं इसको नीचे वाले जो मैंने पॉइंट लगाया वो भी मैं इसको कट कर दूंगी। तो ऊपर से मैंने इसको बराबर कर लिया है।
इसके बाद जो सिलाई है वो सिर्फ दो से तीन सिलाई है और एकदम आसानी से ये बन जाएगा। तो देखिए इसकी कटिंग तो प्रॉपरली हो चुकी है। अब हम इसके लिए बेल्ट तैयार करेंगे। तो ये जो कटिंग किया है ना हमें, यहाँ पे हम एक लाइन खींच लेते हैं। तो इसकी आपको ऐसे बराबर में लाइन खींच देनी है और इसकी साइड कॉर्नर से हमें ढाई ढाई इंच पे एक एक पॉइंट लगा देना है। तो ये मैंने ढाई ढाई इंच पे एक पॉइंट लगा दिया है, इस तरफ भी ढाई इंच पे और इस तरफ भी ढाई इंच पे। सेम इसी तरह का आपको इस तरफ भी करना है। तो दोनों साइड में आपको इस तरह से पहले लाइन खींचनी है और उसके बाद में ढाई ढाई इंच के पॉइंट लगा देने हैं। यहाँ पे हम अपना बेल्ट लगा देंगे। तो हमारी बैग के जो कस्से होते हैं उसके लिए मैं बाजू का जो कपड़ा लूँगी, तो इसके अंदर जो हमने बाजू निकाली थी उसी में से हम बेल्ट का, देखिए ये बेल्ट का पार्ट मैंने निकाल लिया है। तो दो बेल्ट मैं तैयार कर लेती हूँ। तो इसको आपको थोड़ा फोल्ड करके और बस बेल्ट रेडी कर लेने हैं। तो ये मेरे बेल्ट रेडी हो गए हैं। तो चलिए अब सबसे पहले बेल्ट को यहाँ पे स्टिच कर लेते हैं। जो हमने पॉइंट लगाए हैं वहीं पे हमें बेल्ट को स्टिच कर लेना है। तो इस तरह से मैं बेल्ट लगा देती हूँ। तो ध्यान रखिए ऊपर वाले, सिर्फ ऊपर वाले पार्ट्स पे ही हमें बेल्ट लगाना है। तो मैंने बेल्ट लगा करके तैयार कर लिया, आप देख सकते हो। अब है ना इसको उल्टा करना है क्योंकि हमें है ना सिलाई करनी है। तो सुलटे पे सुलटा रख करके और हम इसकी जो है सिलाई लगा देंगे। तो अब देखिए सिंपल सिंपल सिलाइयाँ हैं, बहुत ही सरल है एकदम, कोई भी घर पे आसानी से बना सकता है। तो इस पे आप रखेंगे। अब ये जो चारों साइड्स की सिलाइयाँ हैं ना वो आपको निकालनी है। जो बटन की साइड है ना वहाँ पे आप एक पिन लगा करके उसको बराबर कर लें ताकि ये आगे पीछे ना जाए। तो ये जो चारों सिलाइयाँ हैं यहाँ पे हमें एक एक सिलाई करनी है, एक सिलाई इस तरफ और एक सिलाई यहाँ पे, दोनों पार्ट्स को बराबर रखते हुए और चारों साइड पे मैं सिलाई कर देती हूँ। तो ये मैंने चारों साइड की ये सिलाई लगा दी है। ये देखिए चारों सिलाई हो गई ना। अब जो हमने चार चार इंच की कटिंग किए थे ना बॉक्स, वहाँ पे हमें चारों साइड पे सिलाई लगानी है। तो ये चारों कॉर्नर्स पे हमें इस तरह से सिलाई लगानी है। कॉर्नर्स को आपको ऐसे पकड़ना है, सिलाई में सिलाई को मिलाते हुए आपको एक एक सिलाई लगा देनी है। तो चारों कॉर्नर्स को आपको इस तरह से पकड़ करके और एक सिलाई लगा देनी है। तो ये है इसके चारों कॉर्नर्स। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा देते हैं। देखिए सिलाई लगाने के बाद में हमारा बैग जो है वो रेडी हो गया है। देखिए कितनी सिंपल सिलाइयाँ थी ना, एकदम से आसान, ना फोम की ज़रूरत, ना जिप की ज़रूरत, ना लाइनिंग की ज़रूरत, किसी की भी ज़रूरत नहीं हुई। और खूब सारे कपड़े भी आएंगे इसके अंदर और ये मजबूत भी बना है, ऐसे भी नहीं है कि ये मजबूत नहीं होता है। तो हमारा बैग बन करके रेडी है। तो चलिए हम इसके अंदर अब कपड़े डाल देते हैं। पहले सारे कॉर्नर्स निकाल लेंगे इसके और उसके बाद हम इसके अंदर कपड़े डाल लेंगे।
तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और आपके पास भी ऐसे वेस्टेज शर्ट हो तो आप अपनी बैग्स बना सकते हो। इसमें आप अपनी बेड शीट्स हैं, ऊनी कपड़े हैं, कुछ भी आपके पास वेस्टेज फैब्रिक है वो आप इसके अंदर रख सकते हो। देख सकते हैं आप कितना बढ़िया से बन कर के रेडी हो गया है और वो भी सिर्फ 10 मिनट में मैंने इसको तैयार कर लिया है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। Thank you.